मित्रों नमस्कार, मैं पंडित Lal Bahadhur Shukla Jyotish Kendra YouTube channel के माध्यम से आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत करता हूं। सूर्य मीन राशि के और मित्र गुरु बृहस्पति के सहयोग से होगा 7 राशियों के जीवन में खुशियों की बरसात। मित्रों, जैसा कि ज्योतिष विज्ञान में हर ग्रह सितारे का गोचर एवं स्थान परिवर्तन करीब करीब सभी मनुष्यों को जीवन को प्रभावित करता है। इसी क्रम में सिंह राशि के स्वामी ग्रह का समस्त ग्रहों के राजा माने जाने वाले सूर्यदेव का भी हर माह होने वाला गोचर विशेष महत्व रखता है, क्योंकि व्यक्ति के जीवन में अधिकार, आदेश, पिता, सरकारी पद, ऊर्जा, आत्मा, स्वाभिमान आदि का कारक सूर्यदेव से ही प्राप्त होता है। सूर्यदेव हर तीन तीस दिन में अपना गोचर करते हैं, जिसे हम संक्रांति कहते हैं। ऐसे में इनका जिसकी कुंडली में शुभ प्रभाव जातक को अधिकार पड़ने पर पद, मान सम्मान, ऊर्जा, पिता सुख और जीवन की बाधाओं का सामना करने की शक्ति देने में मदद करता है। वहीं सूर्यदेव का दुर्बल अवस्था में होना जातक के लिए आत्मविश्वास, इच्छा शक्ति में गिरावट का कारण बन जाता है। अग्नि तत्व सूर्य का अब स्थान परिवर्तन अपने मित्र गुरु बृहस्पति की स्व राशि अर्थात मीन राशि में और जल तत्व राशि में मीन में 15 March 2022 की सुबह बारह बजकर इकतीस मिनट पर हो जाएगा। ऐसे में अग्नि और जल का यह संयोग जहां कई राशियों के लिए चुनौतियां लेकर आएगा, वहीं कई राशियां इस गोचर से अपार सफलता एवं खुशी हासिल करने में सक्षम रहने वाली हैं। तो आइए आप सभी मित्रों को और भाइयों बहनों को सूर्य के मीन राशि में परिवर्तन और अपने मित्र गुरु बृहस्पति के सहयोग से किस प्रकार मिलेगा 7 राशियों का लाभ, वो आपको बताने जा रहा हूं। किस प्रकार 7 राशियों का इसका शुभ अशुभ फल मिलेगा उसके विषय में विस्तृत रूप से बताने जा रहा हूं। सबसे पहले बात करते हैं वृषभ राशि का, जो इनको मिलेगा। मीन राशि अपना गोचर करते हुए सूर्य आपकी राशि में एकादश अर्थात लाभ भाव में विराजमान हो जाएंगे। ऐसे में इसके परिणाम स्वरूप अचानक से वृष राशि वालों के जीवन में अलग-अलग क्षेत्रों में धन का लाभ होने का योग बनेगा। वे जातक जो प्रॉपर्टी निवेश करने की सोच रहे थे उनके लिए यह समय अवधि अत्यंत उत्तम रहने वाली है। भगवान सूर्यदेव की कृपा से वृषभ राशि वाले के पारिवारिक जीवन में सुख, शांति, समृद्धि आएगी तथा पिता के साथ संबंध भी मधुर करने में सफल रहेंगे। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि की। सूर्य का गोचर और बृहस्पति के सहयोग से कर्म यानी दसम भाव में होगा। इसके फलस्वरूप मिथुन राशि वाले लोगों के लिए करियर में अपार सफलता मिलने के सहयोग बनेंगे। खासतौर से यदि मिथुन राशि वाले नौकरी पेशा हैं तो उनको पहले के भाग में थोड़ी कड़ी मेहनत और प्रवासों का सुंदर प्रयासों से सुंदर फल मिलेगा। व्यापारी वर्ग को, जातक को समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा प्राप्त करेंगे।
मिथुन राशि वाले जातक जो सरकारी नौकरी के लिए परीक्षा की तैयारी कर रहे थे, उन्हें अच्छे अंक प्राप्त करने में सफलता मिलेगी। अब हम बात करते हैं कर्क राशि का, जो इससे लाभ लेंगे। अपना 15 मार्च को सूर्य अपना गोचर करते हुए कर्क राशि वालों के भाग्य यानी नवम भाव में विराजमान होंगे। ऐसे में सूर्य का स्थान परिवर्तन आपके जीवन में भाग का साथ देने वाला सिद्ध होगा। कर्क राशि वाले अपने अपने अलग अलग क्षेत्रों में शुभ फलदायी परिणाम हासिल करेंगे। खासतौर से यदि किसी तरह की आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं तो कर्क राशि वाले सूर्यदेव आपकी स्थिति मजबूत करते हुए आपको धन का लाभ करने वाले हैं। कार्य क्षेत्र पर आपकी आमदनी में वृद्धि होगी और आपका धन संचय करने में सफलता प्राप्त करेंगे। अब हम बात करते हैं तुला राशि की। सूर्य का यह गोचर आपकी राशि के रोग यानी षष्ठम भाव में होगा। ऐसे में इस गोचर से परिणाम स्वरूप आपकी सेहत में सुधार देखा जाएगा, क्योंकि मित्र राशि में होंगे। खासतौर से वो जातक जो पूर्व से अपनी किसी शारीरिक समस्या से पीड़ित थे, वे सूर्यदेव की कृपा से तुला राशि वाले अपनी बीमारी से काफी हद तक निजात पाएंगे। तुला राशि वालों कार्य क्षेत्र पर सहकर्मी और वरिष्ठ अधिकारी आपका समर्थन करते नजर आएंगे। शत्रुओं पर विजय प्राप्त करेंगे। कई मामलों में कोर्ट कचहरी में चल रहा है तो उसका फैसला आपके पक्ष में आने की संभावना विशेष तौर से रहेगी। तुला राशि के वालों के लिए आर्थिक पक्ष के लिहाज से तुला जातकों के लिए अवधि उत्तम रहने वाली है। हम बात करते हैं वृश्चिक राशि का। इस परिवर्तन से क्या होगा शुभ फल? मीन में गोचर करते हुए सूर्य आपकी राशि के संतान अर्थात पांचवें भाव में संचारण करेंगे। ऐसे में सूर्यदेव का यह स्थान परिवर्तन आपके लिए सामान्य से अधिक अनुकूल रहने वाला सिद्ध होगा। कैरियर में वृश्चिक राशि वालों के अपार सफलता आगे बढ़ेंगे, जिससे नौकरी एवं व्यवसाय दोनों क्षेत्रों में वृश्चिक राशि वालों को तरक्की मिलेगी। छात्र भी इस अवधि में अपना अच्छा प्रदर्शन करने में सफल रहेंगे। अब हम बात करते हैं धनु राशि की। इसके परिवर्तन से सूर्यदेव इस दौरान आपकी राशि के चतुर्थ अर्थात सुख भाव में आपका गोचर करेंगे। इसके चलते जीवन में सुख समृद्धि का विस्तार होगा तथा धनुराशि वाले पहले से अधिक आत्मविश्वास के साथ आप इनका जीवन व्यतीत करते दिखाई देंगे। धनुराशि वाले पारिवारिक व्यवसाय से जुड़े हैं तो भी सूर्यदेव की कृपा से अच्छा लाभ का योग बनेगा। आमदनी में इजाफा होगा और समाज में अच्छा मान सम्मान प्राप्त करेंगे। मीन राशि, सूर्य का यह गोचर मीन राशि वालों के लिए भी अच्छा है, इसलिए सबसे अधिक ये अवधि ये जो है महत्वपूर्ण सिद्ध होगी। और जब नौकरी वाले जो नौकरी पेशा है मीन राशि वाले, उनके लिए जातक के लिए अपार तरक्की करेंगे। विशेषकर सरकारी नौकरी से जुड़े जातकों के लिए मीन राशि वालों को कोई बड़ा पद या प्रो, प्रमोशन मिलने की योग बनेंगे। कुछ जातकों को अपनी इच्छानुसार ट्रांसफर करने का भी समय प्राप्त होगा। इस प्रकार के मीन राशि में गोचर से और अपने मित्र मीन बृहस्पति के साथ संबंध से इन 7 राशियों को विशेष सफलता प्राप्त होगी। मित्रों, आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बिल व घंटी बटन को दबाएं तथा कैसा आज का विचार लगा हमारे चैनल के कमेंट बॉक्स में अपनी राय अवश्य दें तथा फिर से एक नया विषय लेकर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए मित्रों नमस्कार।